दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम देखेंगे कि लिपिड क्या है, इसके प्रमुख कार्य क्या हैं। ठीक है, तो आइए समझते हैं कि लिपिड की परिभाषा क्या है। ठीक है, वे कार्बनिक पदार्थ वसा और तेल, ठीक है, वे कार्बनिक पदार्थ जैसे वसा और तेल जो जंतुओं एवं वनस्पतियों से प्राप्त होते हैं उन्हें लिपिड कहते हैं। ठीक है, जो जंतुओं एवं वनस्पतियों से प्राप्त होते हैं उसे क्या कहते हैं हम? लिपिड कहते हैं। अब देखिए नोट में हम क्या लिख देंगे, जैसे मान लीजिए कि यह मोम के समान कार्बनिक पदार्थ होते हैं। ठीक है, यह किसके समान होते हैं? मोम के समान एक कार्बनिक पदार्थ होते हैं। ठीक है, अब आगे देखिए, लिपिड शब्द का प्रयोग जर्मनी के मतलब एक वैज्ञानिक थे विल्हेम ब्लूर ने सन 1943 में किया था। ठीक है, जो लिपिड शब्द था उसका प्रयोग कौन किए थे? जर्मनी के एक मतलब वैज्ञानिक थे विल्हेम ब्लूर, उसको सन उन्नीस सौ सैंतालीस मतलब तैंतालीस में किया था। ठीक है, अब उदाहरण समझते हैं। उदाहरण में क्या है, जैसे तेल, घी, मोम, वनस्पति तेल, चर्बी, प्राकृतिक रबड़ आदि। ठीक है, ये लिपिड के क्या है? उदाहरण है। अब पूछ लेगा कि लिपिड के प्रमुख कार्य लिखिए, तो लिपिड के प्रमुख कार्य में हम क्या लिखेंगे, आइए इसको भी देख लेते हैं। देखिए पहला क्या है, <clears throat> कार्बोहाइड्रेट तक प्रोटीन के अभाव में शरीर को ऊर्जा प्रदान करना। ठीक है, जो कार्बोहाइड्रेट तक क्या है, प्रोटीन के अभाव में शरीर को ऊर्जा प्रदान करना। ठीक है, दूसरा क्या कह रहा है कि शरीर के ताप को नियंत्रित करना, मतलब दूसरा क्या करता है, शरीर के ताप को नियंत्रित करता है। तीसरा, लिपिड हार्मोन्स विकास, वृद्धि, पोषण, खनन क्षमता को क्या करता है, नियंत्रित करता है। जो मतलब लिपिड होता है वह हार्मोन्स विकास, वृद्धि, पोषण, खनन क्षमता को क्या करता है, नियंत्रित करता है। ठीक है, तो यह था आज का लिपिड की परिभाषा, मतलब इसके शब्द की मतलब खोज किसने किया था, लिपिड का कार्य क्या है, तो इसको आज हमने देखा। I hope क्या वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ आप मेरे इस वीडियो को लाइक करिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और अपने दोस्तों के पास अधिक से अधिक शेयर करिए। धन्यवाद।